हेलो दोस्तों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं दो कच्चे आलू का बहुत ही टेस्टी नाश्ता। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो ये हमने दो कच्चे आलू लिए हैं, तो हमने इन्हें छील के और पानी में ही रख दिया था। उसके बाद हम ग्रेटर ले लेंगे और इसमें जो मीडियम वाली जाली होती है उससे हम आलू को ग्रेट कर लेंगे। तो ज़्यादा मोटे लच्छे भी नहीं चाहिए थे, इसलिए हम मीडियम वाले ही ग्रेटर से ग्रेट कर रहे हैं। तो ऐसे ही करके दोनों आलूओं को ग्रेट कर लेंगे। तो ये दोनों आलू को ग्रेट कर दिया है। उसके बाद हम इसे दो तीन पानी से धो लेंगे और धो के हम छन्नी में ऐसे ही पानी में डुबो के रख देंगे और आगे की तैयारी कर लेंगे। तो एक बाउल ले लेंगे और इसमें एक कप गेहूं का आटा डाल लेंगे और दो चम्मच हम इसमें ये बेसन है तो बेसन डाल लेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो बेसन से एकदम बढ़िया टेस्ट आ जाता है, तो इसलिए बेसन ज़रूरी डालेंगे। और उसके बाद हम क्या करेंगे, एक कप पानी ले लेंगे और थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसे मिक्स करते रहेंगे। तो एकदम से पानी नहीं डालेंगे, नहीं तो इसमें सारी गुठलियाँ रह जाएंगी। तो एक कप पानी हमने पूरा डाल दिया है इसमें। उसके बाद हम ऐसे करके चम्मच से बढ़िया सा इसे ऐसे मसलते हुए, ताकि जितनी गुठलियाँ होंगी वो ख़त्म हो जाएंगी। तो ये दूसरा कप पानी का हमने ले लिया है। फिर से हम थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसे मिक्स करते रहेंगे। तो बहुत ही बहुत ही जल्दी बन जाता है ये नाश्ता और एकदम टेस्टी होता है। तो आप चाहें तो बच्चों के टिफ़िन के लिए भी ऐसे बना सकते हैं। तो बनाने में भी कोई झंझट नहीं है और कुछ भी बाहर से लाने की ज़रूरत नहीं है। तो ऐसे करके घोलते हुए बढ़िया सा इसको एकदम बढ़िया सा स्मूथ सा बैटर बना लेंगे। तो ये आप देखिए अच्छे से बन गया है ये। तो एक भी गुठली नहीं है इसमें और बिल्कुल ऐसे ही हमें ये बैटर चाहिए। तो पूरा डेढ़ कप पानी हमने इसमें डाल दिया है। इसे ढक के रख देते हैं और उसके बाद गैस में पैन रख लेंगे। इसमें हम तेल डालेंगे। तो तीन छोटे चम्मच चाहिए तो तीन चम्मच डाल रहे हैं। इसे थोड़ा गर्म होने देंगे। थोड़ा सा जीरा इसमें डाल देंगे, आधी छोटी चम्मच से कम ही है। और राई सॉरी सरसों डाल लेंगे थोड़ा सा। और उसके बाद हम ये उड़द की दाल डाल रहे हैं एक चम्मच। तो इसको सारी चीज़ों को भून लेंगे और गैस को लो पे ही रखेंगे, तेज़ नहीं करेंगे, एकदम से जल जाएगा ये सारा। तो लो फ्लेम पे ही इसे थोड़ी देर के लिए भून लेंगे। उसके बाद थोड़ा सा एक चुटकी इसमें हींग डाल लेंगे और दो से तीन हरी मिर्ची डाल देंगे और इन्हें भी इसी के साथ भून लेंगे। तो ऐसे ही चलाते हुए और कुछ सेकंड के लिए इसे बढ़िया सा भून लेते हैं।
तो ये चलाते रहेंगे, बिल्कुल भी इसे छेड़ छोड़ेंगे नहीं, नहीं तो ये जल जाएगा एकदम से। उसके बाद हम एक प्याज को बारीक कट किए हैं, छोटे साइज़ का प्याज था तो इसे बारीक काट के और इसे भी डाल देंगे और इसे भी हल्का सा भून लेंगे। तो ऐसे ही करके और गैस को मीडियम और लो के बीच में कर लेंगे। तो ज़्यादा हमें इसे पकाना नहीं है, हल्का सा क्रंच रखेंगे सारी चीज़ों में। उसके बाद तो आधी शिमला मिर्च को हमने बारीक कट कर लिया था तो इसे भी डाल देंगे और इसे भी कुछ सेकंड तक भून लेंगे। तो सब्जियों में हल्का सा क्रंच रहेगा तो एकदम नाश्ता बढ़िया लगता है, एकदम टेस्टी सा लगेगा। उसके बाद थोड़ा सा इसमें हल्दी पाउडर डाल लेंगे और आधी चम्मच हम धनिया पाउडर डाल लेंगे। उसके बाद आधी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर डाल लेंगे। तो आप अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप नमक और मिर्ची अपने हिसाब से रखिएगा, स्वाद के अनुसार इसमें नमक डाल लेंगे और इसे कुछ सेकंड के लिए पंद्रह बीस सेकंड इसे थोड़ा सा भून लेंगे ताकि जो हल्दी और मसाले हमने डाले हैं उसका कच्चापन निकल जाए। उसका बाद उसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें जो हमने आलू रखे हुए थे तो आलू को अच्छे से दोनों हाथों से निचोड़ते हुए बिल्कुल पूरा पानी निकाल के और एकदम सूखे सूखे लच्छे ही हम इसमें डालेंगे और इन्हें अच्छे से मसाले में मिक्स कर लेंगे। तो ऐसे करके, और आलू को भी हमें ज़्यादा पकाना नहीं है तो आलू में भी हल्का क्रंच रहेगा तो बहुत ही बढ़िया लगेगा। तो इसे मिक्स करने के बाद हम क्या करेंगे, इसमें हमने एक छोटे साइज़ का टमाटर था तो उसे छोटे-छोटे पीस में कट कर लिया था तो उसे भी डाल देंगे। तो टमाटर हमने पहले नहीं डाला था क्योंकि वो पूरा पक जाता, इसलिए हमने बाद में डाला है। तो इसे थोड़ा पकाने के बाद उसके बाद थोड़ा सा इसमें अमचूर पाउडर डाल देंगे, थोड़ा गरम मसाला डाल देंगे, थोड़ा धनिया की पत्तियाँ डाल देंगे और उसके बाद इन्हें भी मिक्स कर लेंगे। तो इन्हें भी ज़्यादा नहीं भूनेंगे अब, तो कुछ सेकंड ही भून के मिक्स कर लेंगे इसको ऐसे करके। और उसके बाद मिक्स करने के बाद हम गैस को बंद कर लेंगे और इसे निकाल लेंगे। तो निकालने के बाद हम क्या करेंगे, बैटर में इसको डाल देंगे इस तड़के को। तो ऐसे करके, तो इसे हमें ठंडा करने की भी ज़रूरत नहीं है, हम ऐसे ही डाल देंगे जैसे हम तड़का लगाते हैं बिल्कुल वैसे ही डालेंगे। तो ये सारा ही डाल दिया है। उसके बाद हम इसे मिक्स कर लेंगे। तो अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि ये आटे में बढ़िया सा मिक्स हो जाए। तो इस तरीके से चम्मच से या किसी करछी से आप अच्छे से मिक्स कर सकते हैं इसको, ऐसे करके घुमाते हुए, ताकि कहीं कहीं पे सब्जियां रह जाएंगी और कहीं आटा, अगर हम अच्छे से इसे मिक्स नहीं करेंगे।
तो कभी भी घर पे सब्जी ना हो तो आप इस तरीके का नाश्ता आप बच्चों के टिफ़िन में दे सकते हैं या फिर सुबह के नाश्ते में बना सकते हैं या हल्की फुल्की भूख हो तो तब भी आप इसे बना सकते हैं। तो दस मिनट में बन के ये तैयार हो जाता है। तो हल्का सा इसमें पानी डाल देते हैं क्योंकि ये थोड़ा गाढ़ा लग रहा है तो थोड़ा सा पानी डाल के और इसे अच्छे से ऐसे करके मिक्स कर लेंगे। तो ये आप देखिए बिल्कुल हमारा बढ़िया सा बैटर बन के तैयार हो गया। तो इतना ही पतला रखना है हमें इसे। उसके बाद चलते हैं गैस की तरफ। तो इस नाश्ते को आप पैन में या तवे में किसी में भी बना सकते हैं। तो ये हमने पैन रख दिया है, इसमें हम थोड़ा सा तेल डालेंगे और तेल को थोड़ा फैला लेंगे और थोड़ा गर्म होने देंगे इसको। उसके बाद जो हमने बैटर बनाया है उसमें उसे हम करछी से ऐसे करके डाल लेंगे। तो दो करछी बैटर हमने डाला है और इसको थोड़ा सा फैला लेंगे, ज़्यादा मोटा भी नहीं रखेंगे। तो आप चाहें तो इसे और भी बड़ा बना सकते हैं फैलाते हुए या फिर और पतला करके। तो इसे दो से तीन मिनट के लिए ढक लेंगे। तो दो से तीन मिनट हो गए हैं, अच्छे से ड्राई हो गया ऊपर से भी। तो इसमें हल्का सा तेल लगा लेंगे ऐसे करके। तो ज़्यादा तेल लगाने की भी ज़रूरत नहीं है, थोड़ा-थोड़ा तेल लगा के और इसे जैसे हम पराठे पे लगाते हैं बिल्कुल वैसे ही लगाएंगे। और इसे पलट के दो से तीन मिनट तक ऐसे ही खुले में पका लेंगे, इसको ढकने की ज़रूरत नहीं है। तो ऐसे ही करके दोनों साइड से इसे अच्छे से सेक लेंगे। तो ये दोनों साइड से अच्छे से सिक गया है। फिर से हम पलट लेते हैं इसको। तो ऐसे ही करके और अब हम इसे निकाल लेंगे। तो ये आप देखिए कितना बढ़िया सा बना है। तो सारा ही नाश्ता बनके हमारा तैयार हो गया है। तो अगर वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट में हमें ज़रूर बताएं कि आपको ये नाश्ता कैसा लगा और आप हमारी वीडियो कहाँ से देख रहे हैं तो ये ज़रूर बताइएगा। और इसे आप किसी भी चीज़ के सॉस, चटनी, चाय के साथ खा सकते हैं। Thank you.